तो असलाम अलेकुम दोस्तों स्वागत है आपका नस्रिन की रेसिपी चैनल पे आज हम बनाने वाले है कैरेमल एजी और जटपड बन जाता है हमारा कैरेमल और खाने में तो ला जवाब होता है तो वीडियो के एंटक बने रहना तो कैरेमल बनाने लिए सबसे पहले हम लोग ले लेंगे यह कैरेमल ली हूँ मैंने यह चोकलेट फ्लेवर का है और यहाँ पर एक रिडर दूध है जो मैं गरम कर रहे हूँ यह फुल फैट डूध है गाड़ा वाला दूध है एकदम इसके दर मैंने कोई पानी आट नहीं की हूँ एप на डूध नहीं है विए यह फंबने के अनदर थेखको एक प्राम करेंगे जब दोस्तों इस तरीके से अपर हमारे कहरे मल इड़र कर लेंगे हैट ँले यह देखें, इसके इंदर दो पैकिट आते हैं, यह लिकवीट है यह हमें is कटोरी के इंदर, जो भी बाल में या कटोरी में आप ले रहे हो, उसके इंदर हम लगो यह आप भी है बिचा देंगे, पहले लिक्वीड यह शुगर लिक्वीड आता है और यह केरेमर का पौडर और शक्कर साथी में तो आप इसके नर अगर आपको इससे ज़्यादा शक्कर लगे चाहिए मिठा ज़्यादे में तो आप उपर से भी शक्कर एट कर सकते हो मैं इसके नर थोड़ा यह दाल देती हूँ यह देखिए इस तरीके से हिलाते हुए मैं इसके नर एट कर रहे हूँ हमारा केरेमर थोड़ा गैस स्रोड़ कर देंगे इस तरीके से हमें यह दालना है अच्छी तरीके से चलाते हैं इतनी प्यारे खुश्ब आ रही है चॉकलेट्स की माशाल्ला अब इसके अंदर थोड़ा सा हलका सा में शक्कर उपर से एट करूँगी क्योंकि एक लिटर दूद है मेरा थोड़ा मीठा कम हो जाता है इसलिए आदा चम्मच रख रही हूँ में शक्कर एसकर डालेगी अगर आपको लगे तो आप डालिये या तो ना डालिये आपकी मर् हलका हलका डाल देंगे हम लोग इसी तरीके से एक यूट सी छोटी-छोटी कटोरी है तो देखिए मैं अच्छी तरीके से इसमें सब में डालती हूँ अब हम इसी के साथ में ग्यास बन करते से ही इसके अंदर हम आप जो पैरे मलता हो पल्टी कर देखिए कर दो दुप, कर दो दो दोटे हैं कर दो कर दो कर दो अब हम इस तरीके से इसको रख देंगे हमारे फ्रीज में दो घंटे के लिए अब मिलते हम दो घंटे के बाद यह गरमी है गरमी में फ्रीज में रखोंगी जादा गरम नहीं नॉर्मन हो गया तो दोस्तों यहां पर हमारा केरेमल बनके तयार हो चुका है हमने इसे दो घंटे के लिए फ्रीज में रखा था देखिए हमारा केरेमल अच्छी तरीके से सेट हो गया है अब मैं इसे आपको प्लेटींग करकेश कें बताती हूँ और टेस्ट करके बताती हूँ कि हमारा कैरेमाल कैसा लग रहा है.. हम इसको प्लेटींग कर लेंगे.. बिस्मिल्लाव.. ओहु वहूँ देखिए माशालला हमारा केरे मल लख ला है अच्छी तरीकी दर सेट हो गया है बहुत ही प्यारा फोटो ले केरे मल लख ला है अब मैं इसे आपको टेस्ट करके बताती हूँ कि यह खाने में कैसा लग रहा है बिसमिल्ला बहुत ही mind-blowing हमारा केरे मल बन के तयार हुआ है किसी आइस क्रीम से कम नहीं है और आइस क्रीम से भी ज़्यादा टेस्टी है तो आप य रेसिपी ज़रू ट्राइ कीजिए मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए शेयर कीजिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और जिल्ली पे, इंस्टाइग्राम पे मुझे फॉलो कीजिए, मैं मिलते हूँ आप से अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाई, अल्ला हाफीज, लव यू आउट